सरकारी दफ्तरों और अधिकारियों से जुड़ी बात सामने आने पर लोगों के मन में एक नकारात्मक छवि बन जाती है। पर कुछ सरकारी अफसर ऐसे भी हैं जो लीक से हटकर समथिंग डिफरेंट करने में विश्वास रखते हैं। गुलाबी कपड़ों में वेल ड्रेस्ड ये लड़कियाँ किसी कॉरपोरेट दफ्तर में नहीं बैठी, ये लखीमपुर सदर तहसील की लेखपाल हैं। तहसील आने वाले हर फरियादी को अब ये अटेंड करती हैं। अदब से उनसे पूछती भी हैं कि हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं। यही नहीं, तहसील के कानूनगो कक्ष भी काफी हाईटेक हैं। यहाँ कानूनगो पिंक शर्ट ब्लू पैंट, लेखपाल blue shirt dark blue pant पहनकर फरियादियों को सुन रहे हैं।
आगे अभी बहुत कुछ करना बाकी है। अभी तो हम लोगों ने बस इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारना शुरू किया है, ड्रेस कोड किया है। अभी हमें वैश्विक स्तर पे इसे स्थापित करना है। जितने भी हमारे आईएसओ के स्टैंडर्ड्स हैं उन्हें फुलफिल करना है।
जी हाँ, लखीमपुर के एसडीएम अरुण कुमार सिंह अपने स्टाफ के साथ मिलकर तहसील को कॉर्पोरेट कल्चर देने में लगे हुए हैं। तहसील में उन्होंने सबके लिए ड्रेस कोड लागू कर दिया है।
अच्छा लग रहा है। हम पहले की अपेक्षा ज़्यादा अनुशासित और बहुत ही सुव्यवस्थित महसूस कर रहे हैं और जैसा हमारा कार्य क्षेत्र होता है, जैसा हमारा वर्क प्लेस होता है, उसी तरह का हमारा कार्य भी निखर के आता है।
एसडीएम अरुण कुमार सिंह बताते हैं कि ये सिर्फ तहसील और सरकारी दफ्तरों की नकारात्मक बन रही छवि को बदलने के लिए किया जा रहा है।
जैसे हम लोग देखते हैं कॉर्पोरेट कल्चर में ग्राहकों की संतुष्टि पर ध्यान दिया जाता है, वैसे ही हम लोग जो जन हमारे नागरिक हैं उनकी समस्याओं पर ध्यान दिया जाएगा, उसका समाधान किया जाएगा, उनसे फीडबैक भी लिया जाएगा।
तहसील को आईएसओ स्टैंडर्ड दिलाने के लिए और जनता को सहूलियत देने के लिए एसडीएम अरुण कुमार सिंह की तहसील को संवारने और सुधारने की इस पहल में शहर के लोग भी काफी उनका साथ दे रहे हैं।
ये जो शहतीर है पलकों पे उठा लो यारों, अब तो कोई ऐसा तरीका निकालो यारों, क्यों नहीं आसमान में सुराख हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारों। जी हाँ, यही कर दिखाया है लखीमपुर के एसडीएम अरुण कुमार सिंह ने। उन्होंने तहसील को बदल दिया है, कॉरपोरेट कल्चर ला रहे हैं और उनका प्रयास ये भी है कि आगे भी तहसील में आने वाले लोगों को न्याय मिल सके और उनकी सुविधाओं को बिल्कुल कॉरपोरेट स्टाइल में सुलझाया जा सके। लखीमपुर खीरी से प्रशांत पांडे, etv bharat के लिए।